साथियों, आज हम एंजाइम बनाने वाले हैं आज की वीडियो में हम इसको सिर्फ बनाना शिखेंगे अगली वीडियो में इसके उप्योग के बारे में सिखेंगे तो एंजाइम को बनाने के लिए सबसे पहले फल, सबजियों के छिलके, पेड़ पोदों के पत्ते, जो भी आप लेना चाहें ले सकते हैं और उनके छोटे टुगड़े कर लेते हैं दूसरी चीज हमें चाहिएगी मिठा पदार इसमें हम गुड, सहद या देशी खांड ले सकते हैं तो मैं यहाँ पर गुड इस्तिमाल कर रहा हूँ और तीसरी चीज है, एक प्लास्टिकी बोतल या काच्की भी ले सकते हैं जिसमें आपको पानी डालना है कितना डालना है ये आपको मैं आगे वीडियो में बताऊंगा और ढकन भी हो उसके उपर जो अच्छी तरह से टाइट बंद किया जा सके पानी, मीठा पदा और फल सब्जियों के चिलके इन तीनों को हमने बोतल में डाल देना है इन सब को एक अनुपात, तीन अनुपात, दस अनुपात में आपको इसमें डालना है मतलब कि अगर आपके पास 100 ग्राम गुड है, तो उसका 3 गुणा 300 ग्राम फल सब्जियों के चिलके आप ले सकते हैं और उसका 10 गुणा, गुड की मातरा का 10 गुणा, 1000 मिली लीटर आपको पानी लेना है इस अनुपात के अनुसार आप एंजाइम की मातरा को कम या ज़ादा कर सकते हैं लेकिन ज्यान रहे इस अनुपात में ही चीजों को रखें और इन तीनों चीजों को डाल कर अच्छी तरह से मिला ले और धकन को टाइट बंद करती सी जिससे की बाहर की गैस अंदर न गुस पाए नहीं तो ये एंजाइम बनने से पहले ही खराब हो जाएगा इस एंजाइम को बनने में तीन महिने यानि 90 दिन लगेंगे तो तीन महिने तक आपको थोड़ी सी सावधनी बर्तनी पड़ेगी कि पहले 30 दिन तक एक या दो दिन में एक बार धकन को ढिला करके गैस निकाल देनी है और बिना उस धकन को पूरा खोले दोबारा से धकन को बंद कर देना है और जो बोतल आपने लिए हैं वो थोड़ी खाली रहनी चाहिए नहीं तो जब आप गैस निकालेंगे तो ये सारा मेटरियल आपके उपर गिर सकता है भार निकल के गिर सकता है शुरू के 30 दिनों में बहुत भारी मातरा में गैस बनती है अगले 30 दिनों में 31 से 60 दिन के बीच में एक हफ़ते के अंतराल में आपको धकन को डिला करना है गैस निकालना है और दोबारा से बंद कर देना है इस समय में गैस की मातरा भी थोड़ी हो जाएगी उतनी गैस नहीं बनेगी जितने पिछले 30 दिनों में बननी थी और याद रखिए ढकन को आपको बिल्कुल भी दिला नहीं छोड़ना है नहीं तो यह खराब हो सकता है 30 दिनों के बाद आपके फल सब्जी के छिल के नीचे तली में जाके बैठ जाएंगे और ध्यान रखिए जिस भी बोतल में आप एंजैम बना रही हैं उस बोतल को आपको थाया में रखना है दूप में नहीं रखना है और अगले 61-90 दिनों के अंतराल में आपको 15 दिन में एक बार गयस को निकालना है मतलब एक महिने में दो बार खोलना है साथियों मेरे पास ये एक बोतल और है इसमें मैंने मौसंबी का एंजाइम पहले से भी बनाया हुआ है इसको नपय दिन पूरे हो चुके हैं आज और इसको मैं ठानके एक बोतल में डाल लेता है साथियों इसके फाइदे जानने के लिए जुड़े रहिए अगली आने वाले वीडियो में हम इसके फाइदों पर सर्चा करेंगे और किस फाइदे के लिए कितना एंजाइम किस तरह से इस्तिमाल करना है इस पर भी हम सर्चा करेंगे और हाँ जिस भी बोतल में आप इस एंजाइम को बनने के बाद डालेंगे इसका ढकन भी कस के बन रखें क्योंकि बनने के बाद भी इसके अंदर बहार की गैस अंदर नहीं जाने, इससे भी ये खराब हो सकता है जोबिए एक्पिर्या ओक्षिजन की अनुपस्थिती में होती है इसलिए ओक्षिजन को इससे दूल ही रखना है एंजाइम को साथियों आप काच की बोतल या प्लास्टिक की बोतल किसी में भी डालके रख सकते हैं और इसको भी आपको छाओं में ही रखना है और टक्कन को भी टाइट बंद करके रख देना है जब जरूरत हो तब अपने जरूरत के अनुसार इस्तमाल कर सकते हैं साथियों इसके फाइदे इतने जबदर्स्त हैं कि जानकर आप हैरान रह जाएंगे और साथियों मैं चाहूंगा कि मेरे प्रिये दर्शकों को जिनकी भी इसमें रूची है वो इसका practical करके देखें और इसके परेयोगों को करके देखें और क्मेंट बॉक्स में क्मेंट करके बताए कि क्या उसका अनुबह रहा तो साथियों आगली वीडियो में फिर बिलेंगे इसके practical उप्योग के साथ तब तक के लिए लिनमस्कार सुक्रिया